दोस्तों 2023 में फरवरी में 35 सबजियां लगा कर आप जितना ज्यादा मुनाफ़ा ले सकते होना सायद ही कोई किसान अगेती सबजियां लगा कर उतना मुनाफ़ा ले पाएगा क्योंकि आज आप लोगों के साथ मैं सबजियों की फसलों की एक ऐसी जानकारी शेयर करने वाला हूँ एक ऐसी कड़वी सचाई शेयर करने वाला हूँ जिसको जानकर आप चोंक जाएंगे आप हैरान रह जाएंगे कि जो किसान भाई अगेती सबजियां लगाते हैं ज्याद बहुत इन सालों में नोटिस किया है कि अगेती सब्जियों के मंडी भाव अब इन सालों में उतने ज्यादा नहीं मिलते हैं जितने ज्यादा पहले मिलते थे इसका मतलब यह है कि सबसे ज्यादा यानि कि 99% जो किसान भाई है वो सब्जियों की अगेती खेती जो है वो सबसे ज्यादा किसान भाई जो है मैंने एक कल अपने चैनल पर ओपनियन पोल भी डाला था और बाकी किसान भाईयों से आप लोगों से बातचीत होती रहती है तो 99% जो किसान भाई है वो सबसे ज्यादा इस समय अगेती सब्जिया लगा चुके हैं और उन सब्जियों में अभी फ पच्छेती सब्जिया लगाते हैं उन से सबसे ज्यादा मुलाफा मिलता है यानि फरवरी में आप जितनी ज्यादा पच्छेती सब्जिया लगाओगे उनके मंडी भाव आपको सबसे ज्यादा मिलेंगे क्योंकि फरवरी माह में जो सब्जिया हम लगाते हैं जिन सब्जि ती फसले जो होती हैं वो करीब करीब समाप्त हो जाती हैं क्योंकि अगेती सबजियों में ज़्यादातर तोरह, तरककडी, खरबूजा या तर्बूजा आपका या फिर आपके छपपन, टिंडा टिंड़ी बगरा इस तरह की जो फसले होती हैं ये लगाई जाती हैं और ये फसले जो है दो तीन महिने में उत्पादन देकर समाप्त हो जाती हैं कहने का मतलब ये है दोस्तों कि फरवरी माह में अगर आप पछेती सबजिया लगाओगे तो उनके मंडी भाव आपक कर मार्केट में जाएंगी उस समय मंडी में सबजियों की आवग काफी कम हो चुकी होगी क्योंकि उस समय पर काफी किसान भाई जो अगेती सब्या कर चुकी हैं उनकी फसले यह होता है कि हमारी बचत ही हमारा मुनाफ़ा हो जाता है क्योंकि इसमें हमारी लागत जो होती है वो काफी कम होती है ना तो लो टरनल का खर्चा होता है प्लास्टिक जो मल्च लगाते हैं ना उसका खर्चा होता है केवल हमारा बीज का खर्चा होता है बैड बनाने का फरवरी माह के आखरी सब्ता में जो किसानबाई सब्जियां लगा रहे हैं तर्बूज को छोड़ कर तर्बूज अगर लगा रहे हैं तो उसमें तो प्लास्टिक मल्च अगर आप लगाएंगे तो वो ज्यादा सही रहेगा और low-turnal का जो खर्चा है जो 40-50,000 रुपए परती एकड के इसाब से इसका खर्चा आता है वो खर्चा भी हमारा बज जाता है लगबग 10-12,000 रुपए प्लास्टिक मल्च का खर्चा भी आ जाता है तो ये खर्चा भी हमारा बज जाता है कहने का मतलब है कि फरवरी मा में अगर हम सबजों की खेती करते हैं और पचेती करते हैं तो इसके मंडी भाव हमें सबसे ज़्यादा मिल जाते हैं और फरवरी के आखरी सब्ता में जो किसानवाई पचेती सब्जिया लगाते हैं उनको एक बनिफिट और मिलता है कि उनको अपनी जगे खाली नहीं रखनी पड़ती है अगर दिसंबर में सब्जिया लगाती तो दिसंबर में हमारी जमीन वो ब्लोक हो जाती है अगर जनवरी में लगाएंगे तो भी हमारी जमीन रुख जाएगी फरवरी माँ में, अगर आप सबजिया लगाने की सोच रहे हैं, तो ये अच्छा मुका है, अभी से आप तैयारिया सुरू कर दीजिये, जमीन वगरा आप तैयार रखे, फचले अगर कटाई हैं, तो फचले वगरा कटाई़ करके, और जमीन की तैयारिया सुरू करे और अगर थोड़ा समय लगता तो मार्च में भी आप लगा सकते हैं, कोई खास बात नहीं है, मार्च में लगाएंगे तो भी आपको इसके मंडी भाव अच्छे मिल जाएंगे, और गर्मियों में सबसे ज्यादा मंडी भाव रहते हैं आजकल, और मैं यहां पर आपको कुछ सब काफी अच्छे में लगा सकते हैं, तो बहुत लगा सकते हैं, और दूसरा यहां पर तर ककड़ी लगा लीजिए, यहिकिनर दोस्तों तर ककड़ी आप जिस समय पर लगाएंगे, तर ककड़ी को तो आप 15 फरवरी तक ही लगा दीजिए, या फिर आप फरवरी के आखरी शप अगर आप 15 फरवरी तक भी तरककडी लगाएंगे तो आने वाले दिनों में जब आपकी तरककडी मार्केट में जाएगी उस समय अगेती तरककडी बंद हो जाएगी तो इसके भी आपको काफी अच्छे मंडी भाव मिल सकते हैं और अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप इ सकते हैं मिर्ची की नर्शरी हरे अरिया में मिल जाती है और अगर आप खरीद कर नहीं लेना चाहते हैं तो मिर्ची की नर्शरी डाल दीजिए तमाटर की नर्शरी डालेंगे तो वो भी आपको काफी अच्छा उत्पादन मिलेगा तमाटर के मंडी भाव गर्मियों में अभी तायम पड़ा है अगर आप फरवरी के पहले सब्ता में नरसरी तयार कर लेंगे इन सब्जियों की तो लगभग महिने भर में आपकी नरसरी यहां antikayam auslate 200 और आप कर सकते हैं तो तो यहांपर मैंस के सुझाओ देना चाहूंगा तो आप टमाटर की अगर नर्सरी कर रहे हैं तो वो परोट्रे में करें ताकि प्लांटेशन के समय आपका पोदा इस्ट्रेस में ना जाए या खराब ना हो दोस्तों यहाँ पर आप मिर्ची की अगर नर्सरी डालना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको कुछ वरायटिया बता देता हूँ उन वरायटियों का आप selection कर सकते हैं मिर्ची अगर आप लगाना चाहते हैं तो कलाउज कमपनी की 58 नमबर वरायटी आती है 58 उस वरायटी का काफी अच्छी काफी शांदार वराईटि है, अच्छी मंपंडी का तो इस वराईटि सेलेक्षन कर सकते है,को तो सबसे बेस्ट वराईटि स्मिनसlles कि अबिलास वराएटी 10 इसका आप सेलेकशन कर सकते हैं उत्पादन तो इसका आपको काफ़ी शांदार मिले गा ही फल भी अच्छा कर सकते हैं और दूसरा अगर आप चाहें तो सीजंटा कंपनी का हीम सीखर टमाटर आता है ये भी काफी अच्छा और काफी शांदार वराइटी है इसका भी आप सेलेक्सन कर सकते हैं दोस्तों जैसा कि वीडियो में मैंने आपको पीछे बताया कि तरबूज की खेती सबसे ज़्यादा किसान भाई अगयती करने लगए हैं दो च्यार सालों में सबसे ज़्यादा अगयती खेती होती है तरबूज की तो अगर आप तरबूज फरवरी के एंड में लगाते हैं या मद्दे फरवरी तक भी तर्बूज लगा देते हैं तो आने वाले दिनों में तर्बूज के आपको काफी अच्छे मंडी भाव मिल सकते हैं यहां पर आप तर्बूज भी लगा सकते हैं तर्बूज की खेती अगर आप इस समय पे करेंगे तो आपको सबसे ज्यादा प्रोफिट मिल सकता है क्योंकि दोस्तों तरबूज की खेती अगर आप फरवरी में करेंगे तो आपको लोटनल का खर्चा तो करना ही नहीं पड़ेगा, सिर्फ आपको प्लास्टिक मल्च जरूर लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर आप फरवरी में इसकी खेती करेंगे, तो ग्रोथ भी इसकी काफी अच् समय पे अगेती जो तर्बूज होगी वो समाप्त हो जाएगी मार्केट में आनी बंद हो जाएगी और उस समय गर्मिया जो है वो काफी अच्छी गिरने चुरू हो जाएगी तो गर्मियों में तर्बूज के जो मंडी भाव होते हैं वो सबसे ज्यादा होते हैं आपको भी प काफी अच्छा मुनाफ़ा मिल सकता है इसके भी आपको मंडी भाव काफी अच्छे मिलने के चाज़ाज है और उसके बाद में आप करेले की खेती कर सकते हैं करेले से भी आपको मंडी भाव काफी अच्छे मिल सकते हैं करेले के तो बारों महिने में मतलब कभी कभार को छोड कर हमेशा करेले के मंडी भाव अच्छे ही रहते हैं कभी भी इतने डाउन नहीं आते हैं बाकी सब्जियों के बहुत जदा डाउन आ जाते हैं लेकिन करेले के मंडी भाव इतने जदा डाउन नहीं आते हैं और फरवरी में अगर आप करेला लगाएंगे तो मार्केट में जि नहीं वीडियो में दी गई जानकरिया अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेर कर दीजिएगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा मिलते हैं कि इस नए वीडियो में ने टोपी के साथ तब तक के लिए जैहिंद्ट